इस वीडियो में हम करने वाले हैं C S S display properties. C S S display properties क्या होती हैं, ठीक है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। और इसमें जो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं वो है ब्लॉक एलिमेंट्स। ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं, अगर हम इसकी डेफिनेशन पढ़ें, a block level element always start on a new line. अगर आप कोई एलिमेंट यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, आपने डिव यूज़ किया, आपने फिर से डिव यूज़ किया, तो ये जो डिव है आपने चाहे एक ही लाइन में दो बार यूज़ किया हो, बट ये आपको अलग-अलग लाइन में शो होंगे। इसी टाइप से ये जो सारे एलिमेंट्स होते हैं, ये सारा एक अगर आपने एलिमेंट यूज़ किया एंड उसके बाद सेम एलिमेंट यूज़ किया तो वो डिफरेंट डिफरेंट लाइन में शो होगा, सेम लाइन में शो नहीं होंगे। बाय डिफ़ॉल्ट इनकी ये प्रॉपर्टी होती है जिनको हम बोलते हैं block level element. Inline element में क्या होता है, अगर आपने इस टाइप से दो स्पैन यूज़ किए, इस टाइप से आपने दो स्पैन यूज़ किए, एक के नीचे एक, अभी हमें दिख रहा है कि ये अलग-अलग लाइन में, बट जब आप अपने पेज पे इसको ओपन करेंगे ये दोनों सेम लाइन में आपको दिखाई देंगे। स्पैन एलिमेंट एंड जो ये एलिमेंट होते हैं, तीन एलिमेंट होते हैं जो कि इनलाइन बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टीज़ इनके पास होती हैं। अगर आप कोई लिंक दे रहे हैं, लिंक भी इनलाइन आएगा, एक के बाद एक ही रो में सारे लिंक दिखाई देंगे अगर आपने एक साथ दिए हुए हैं तो। इनको देखते हैं, एक बार करके देखते हैं एग्जाम्पल के साथ। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं। यहाँ पे लिख भी देता हूँ ब्लॉक एलिमेंट्स। इसको अभी मैं कमेंट कर देता हूँ ताकि अपनी कोडिंग में ये यहाँ से कोई इशू क्रिएट ना करे। डिव एलिमेंट है वो ब्लॉक एलिमेंट होता है। डिव के अंदर हमने दे दिया हेलो। अब इसको अगर फाइल को ओपन करके देखें तो आप देखिए यहाँ पे आ गया क्या, हेलो। अब एक काम करते हैं, जो डिव एलिमेंट है उसको हम दे देते हैं बैकग्राउंड कलर ताकि विजिबिलिटी अच्छी आई अपने। बैकग्राउंड कलर में हमने दे दिया रेड। देखो अब आप देख रहे हैं बैकग्राउंड कलर से आपको क्या पता चल रहा है कि हमने लिखा है इसमें जस्ट हेलो। हेलो लिखने से क्या हुआ कि इसने इतना एरिया कवर किया, बट जो डिव एलिमेंट की बाय डिफॉल्ट प्रॉपर्टी है वो बोलती है कि जो डिव एलिमेंट है वो है block element, and block element है वो पूरी रो कवर करेगा। जैसे मैंने इसको बैकग्राउंड कलर दिया, पहले तो हमें लग रहा था कि इतनी सी लाइन डिव एलिमेंट ने ले रखी है, बट जैसे ही बैकग्राउंड कलर दिया हमें पता चला कि पूरी रो ये डिव एलिमेंट ने कवर अप की हुई है। एंड सेकंड चीज़ ये है, इसके नीचे अगर मैं यहीं पे, यहीं पे डिव दे दूं तो अब तो डिव सेम लाइन में आने का मतलब है ही नहीं। अगर element complete property cover up कर रहा है तो वो नेक्स्ट लाइन में ही आएगा। जैसे एक और हमने दे दिया हेलो टू, रिफ्रेश करते हैं तो ये देखिए नेक्स्ट लाइन में आ रहा है, सेम लाइन में नहीं आ रहा। सो, इसको बोलते हैं ब्लॉक एलिमेंट्स। अगर हम यहाँ पे इसके नीचे दूसरा एलिमेंट लेके देखते हैं हेडिंग, अगर अपनी हेडिंग है, हमने दे दिया H one, heading tag one, and इसके अगर इसके अंदर हमने टेक्स्ट they the this is heading one. अब इसको देखना आप, ये भी नेक्स्ट लाइन में आपको शो होगी। अगर हम इसको बैकग्राउंड कलर दें तो यहाँ पे देखना एच वन दिया हुआ है तो एच वन यहाँ पे कर देते हैं, प्रॉपर्टी दोनों पे अप्लाई हो जाएगी। ठीक है, तो हेडिंग के बैकग्राउंड कलर में भी हमने रेड कर दिया है। एंड आप यहाँ से देखिए हेडिंग है वो भी पूरी रो कवर कर रही है। बट अगर हम इनलाइन एलिमेंट्स की बात करें, इसी टाइप से पैराग्राफ होगा, ये जितने एलिमेंट्स होते हैं आपको ध्यान रखना है, फुटर होता है, सेक्शन होता है, ये एलिमेंट्स हमेशा इसी टाइप से पूरी रो कवर अप करेंगे। इनलाइन एलिमेंट की बात करें जैसे स्पैन, ये जो डिव एलिमेंट है इसकी जगह हम कर देते हैं स्पैन, इसको क्लोज करते हैं। ठीक है, अब इसको रिफ्रेश करते हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे इसको कलर देते हैं बैकग्राउंड कलर। अब आप यहाँ पे नोटिस करना क्या होगा, ये देखो ये है स्पैन। स्पैन क्या है? इनलाइन। इनलाइन मतलब उतना ही एरिया कवर करेगा जितना इसको रिक्वायर्ड है, पूरी रो कवर अप नहीं करेगा। अगर इसी नेक्स्ट रो में स्पैन दे देता हूँ तो आप देखना कि सारे स्पैन है वो एक के बाद एक यहीं पे आ जाएंगे, एक ही रो के अंदर। जब तक वो पूरी रो कवर अप नहीं होगी तब तक एक ही लाइन में, एक ही लाइन में सारे स्पैन आ जाएंगे। सो इस टाइप से तीन एलिमेंट्स होते हैं। एक तो होता है हमारा एंकर टैब, एक होता है इमेज एंड एक होता है स्पैन। अगर आप इमेज भी देंगे तो इमेजेस भी हमारी ब्लॉक एलिमेंट नहीं है, इनलाइन एलिमेंट है, वो भी एक ही रो में आपको शो करेगी जब तक रो की पूरी कैपेसिटी फिल नहीं हो जाती। एंड इसी टाइप से इमेज है। ठीक है, सो ये तो आपको क्लियर होगा कि ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं एंड आपके इनलाइन एलिमेंट्स क्या होते हैं। अब हम देखते हैं दो प्रॉपर्टीज़ हैं अपनी, डिस्प्ले एंड विजिबिलिटी। सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, इनको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम लेते हैं इमेज। इमेज हमारा है इनलाइन एलिमेंट, मतलब ठीक है, इमेज में मैं दे देता हूँ इमेज, जो कि मेरी डेस्कटॉप पे इमेज एंड ये फाइल भी डेस्कटॉप पे सेव है। सो हम डायरेक्टली इसको इमेज नेम दे के कॉल कर सकते हैं। ठीक है, इसको मैंने दे दिया इमेज नेम। पेज को लोड करके देखते हैं तो हमारी इमेज लोड हो चुकी है। अब तीन इमेजेस चाहिए, मैंने तीन इमेजेस ले ली। सेकंड इमेज है हमारी टू एंड थ्री। आपको करेक्ट नेम देना है तभी वो इमेज वहाँ पे दिखाई देगी। अब रिफ्रेश करते हैं। ठीक है, मेरी तीन इमेजेस आपके देखो सामने ब्राउज़र पे आ चुकी हैं। अब इसमें हमें क्या करना है, अपनी डिस्प्ले प्रॉपर्टीज अप्लाई करनी है। ठीक है, ये भी अब रिमूव कर देते हैं, इसका भी कोई यूज़ नहीं है। सो डिस्प्ले प्रॉपर्टी अपनी दो है। ठीक है, एक तो है किस पे अप्लाई करना है, इमेज पे। सबसे पहले तो हम इनको इमेजेस को इनके क्लास नेम दे देते हैं क्योंकि तीन इमेजेस हैं। क्लास इसको देते हैं I M G one, इसी टाइप से I am G to, यहाँ पे देंगे I M G three, name change कर लेना। अब यहाँ पे हम इसकी स्टाइलिंग करते हैं। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इमेज वन, हमें इमेज पे प्रॉपर्टी अप्लाई करनी है। किस इमेज पे अप्लाई करनी है, इमेज वन पे। इमेज वन ले ली। अब क्या करना है इमेज वन पे, जब हम उस पर माउस लेके जाएं, होवर कराएं, तो उसका बैकग्राउंड नहीं, जो अपनी डिस्प्ले प्रॉपर्टी है दो है। एक तो है विजिबिलिटी, विजिबिलिटी हिडन, ठीक है, इमेज वन की विजिबिलिटी कर दी हमने हिडन। अब इस टाइप से हम इसको कॉपी पेस्ट नीचे करते हैं एंड यहाँ पे इमेज टू कर देते हैं। इमेज टू की जो हमने विजिबिलिटी है, विजिबिलिटी की जगह डिस्प्ले, डिस्प्ले में डाल दिया हमने नन। ये दोनों प्रॉपर्टी यूज होती हैं किसी भी एलिमेंट को हाइड करने के लिए। अब दोनों इमेजेस पे हमने क्या दिया है कि इमेज वन पे होवर करें तो वो गायब हो जाए, विजिबिलिटी उसकी हाइड हो जाए।
एंड इमेज टू पे हम होवर करें तो वो भी गायब हो जाए, डिस्प्ले नन, इसका मतलब ये होता है। बट इनमें जो डिफरेंस होता है वो हम आपको दिखाते हैं यहाँ से क्या होता है। अगर मैं इमेज वन पे होवर करता हूँ जिसकी विजिबिलिटी हिडन है, सो आप देखिए क्या होगा, इमेज हाइड हो गई है बट उसने अपनी जो स्पेस है, जिस जितनी स्पेस में वो थी इमेज, वो अब भी वहाँ पे है, ठीक है। ये देखो स्पेसिंग उसने अभी भी ले रखी है एलिमेंट की, बट इमेज गायब हो गई है, एलिमेंट गायब हो गया पर स्पेसिंग उसने ले रखी है। अब जो सेकेंड इमेज पे हमने प्रॉपर्टी दी है वो ये दी है डिस्प्ले नन। डिस्प्ले नन का मतलब है अगर मैं इस इमेज के ऊपर माउस लेके जाऊंगा तो ये एलिमेंट गायब हो जाएगा। ये देखिए, ये थर्ड वाली इमेज है वो शिफ्ट हो रही है इस साइड। इसका मतलब है कि ये इमेज भी गायब हो रही है एंड जिस एलिमेंट में ये इमेज है वो अपना स्पेस वो भी गायब हो रहा है, टोटली गायब हो रही है। ये देखो गायब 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 हो गई। तो image display none and visibility hidden में यही फर्क है। विजिबिलिटी हिडन में एलिमेंट अपनी स्पेस बना के रखता है बट जो एलिमेंट जिसको आप हाइड कर रहे हैं वो गायब हो जाएगा। डिस्प्ले नन में एलिमेंट की स्पेस भी चली जाएगी एंड एलिमेंट भी चला जाएगा। सो I think आपको ये क्लियर है। इन किस इन सभी में से ये डिस्प्ले प्रॉपर्टीज है, इनमें से कोई भी प्रॉपर्टी आपको क्लियर ना हो कमेंट बॉक्स में आप लिख के हमें बता सकते हैं। इनको आपको ध्यान रखना है कि ब्लॉक एलिमेंट्स ये होते हैं, ये आपको हमेशा यूज में आएंगे css डिजाइनिंग में, एंड ये होते हैं इनलाइन, ये हमेशा एक ही लाइन में आपको सारे एलिमेंट्स दिखाई देंगे।